बहुत दिनों बाद बॉलीवुड डीवा Rekha एक इवेंट में नजर आई। मुंबई में कल Vicky kaushal की आने वाली फिल्म सैम बहादुर का premier रखा गया। इस इवेंट में कई नामी सेलिब्रिटीज शामिल हुए, लेकिन पूरी महफिल लूट ली Rekha जी ने। Rekha इस इवेंट में इस बार अलग कलर की साड़ी पहनकर आई और उन्होंने मीडिया के सामने कुछ ऐसा जेस्चर किया जिसके बाद लोग Rekha की काफ़ी तारीफ कर रहे हैं। Rekha जो हमेशा वाइट गोल्डन कलर की साड़ियों में नजर आती है, वो कल ब्लैक गोल्डन कलर की साड़ी में नजर आई। बेहद खूबसूरत वो लग रही थी हमेशा की तरह। और आते ही उन्होंने जैसे ही Vicky kaushal की फिल्म का पोस्टर देखा तो वो पोस्टर के सामने हाथ जोड़कर झुकी, यानी कि उन्होंने नमन किया। वहां पर मौजूद लोग ये देखकर हैरान हो गए कि आखिर Vicky kaushal जो उम्र में Rekha से इतने छोटे हैं, उनके पोस्टर के सामने Rekha हाथ जोड़कर क्यों झुक रही है। बाद में लोगों को पता चला कि Vicky kaushal जिन सैम मानेकशॉ का किरदार इस फिल्म में निभा रहे हैं, Rekha ने Vicky kaushal के सामने नमन करके उन्हें नमन किया है और मीडिया में ये सब कुछ कैद हुआ। Rekha की ये वीडियो सोशल मीडिया पर बहुत तेजी से वायरल हो रही है और लोग कह रहे हैं कि Rekha जी कितनी स्वीट है, इन्हें और बॉलीवुड के इवेंट्स में बुलाना चाहिए और इनके साथ और भी फिल्में करनी चाहिए। वहीं जब जब Rekha आती है मीडिया के सामने और उनकी पिक्चर्स और वीडियोस वायरल होती है तो लोगों को जया बच्चन भी याद आ जाती है, क्योंकि एक तरफ Rekha जो मीडिया के साथ इतनी स्वीट है, दूसरी तरफ जया बच्चन जो मीडिया के सामने हमेशा रूड ही रही है। लोगों ने Rekha को देखकर कहा कि जया बच्चन को इनसे कुछ सीखना चाहिए। Vicky kaushal की फिल्म सैम बहादुर 1 दिसंबर को रिलीज होने जा रही है। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर रणबीर कपूर की animal से टक्कर लेगी। जहां एक तरफ सैम बहादुर को मेघना गुलजार ने डायरेक्ट किया है, वहीं animal के डायरेक्टर है संदीप रेड्डी वांगा।